दोस्तों नमस्कार, मैं हूं प्रहलाद। कल भारत और न्यूजीलैंड के बीच होने वाले पहले टी ट्वेंटी मैच को लेकर बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। जी हां, स्टार बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़ चोट की वजह से पूरी सीरीज से बाहर हो चुके हैं। अब सवाल खड़ा हो रहा है कि आखिर कौन ऐसा बल्लेबाज है जो ऋतुराज की कमी को पूरा कर सकता है। हालांकि भारतीय टीम में कई ऐसे युवा बल्लेबाज हैं जो तेज तर्रार बल्लेबाजी करने की क्षमता रखते हैं। इसके बावजूद रोहित शर्मा, विराट कोहली, लोकेश राहुल जैसे दिग्गज बल्लेबाजों की कमी भारतीय टीम को टी ट्वेंटी सीरीज के दौरान बहुत खलेगी। बात करें मौजूदा भारतीय टी ट्वेंटी स्क्वाड की तो कप्तानी की जिम्मेदारी ऑलराउंडर बल्लेबाज हार्दिक पंड्या के ऊपर रहेगी, जबकि वाइस कैप्टन सूर्य कुमार यादव होंगे। दरअसल पिछले कुछ टी ट्वेंटी मैचों में सूर्य कुमार यादव का शानदार प्रदर्शन रहा है, यही वजह है कि उन्हें वाइस कैप्टन बनाया गया है। बात करें विकेट कीपर की तो ईशान किशन के ऊपर विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी रहेगी और ऋषभ पंत की गैर मौजूदगी में जितेश शर्मा भी दूसरे विकेट कीपर बल्लेबाज होंगे। शायद आप लोग जितेश शर्मा के नाम से अनजान होंगे, लेकिन जितेश शर्मा आईपीएल में पंजाब किंग्स के लिए बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर चुके हैं। पिछले सीजन कई आक्रामक पारियां खेलने के बाद ही जितेश शर्मा को अंतर्राष्ट्रीय वनडे टीम की स्क्वाड में शामिल किया गया है। कुछ लोग ये भी दावा कर रहे हैं कि जितेश शर्मा ऐसे आक्रामक बल्लेबाज हैं जो आने वाले कुछ मैचों में भारतीय टीम के लिए ऋषभ पंत से भी अच्छी बल्लेबाजी कर सकते हैं। बात करें ऑलराउंडर बल्लेबाजों की तो दीपक हुडा ऑलराउंडर हो गए। हालांकि वाशिंगटन सुंदर भी बतौर ऑलराउंडर टीम में जुड़े हैं, लेकिन अब वाशिंगटन सुंदर की जगह जल्द ही Team India में रविंद्र जडेजा की वापसी हो सकती है। जी हाँ, Team India के लिए बहुत अच्छी खबर आ रही है कि रविंद्र जडेजा चोट से पूरी तरह से उबर चुके हैं और Team India के साथ जुड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। बात करें टॉप ऑर्डर बल्लेबाजी की तो सूर्य कुमार यादव और शुभमन गिल के अलावा ईशान किशन और कप्तान हार्दिक पंड्या के ऊपर बल्लेबाजी की जिम्मेदारी रहेगी। इसके अलावा बांग्लादेश के खिलाफ राहुल त्रिपाठी का डेब्यू भी ठीक ठाक रहा। हालांकि पहले मैच में राहुल त्रिपाठी का कुछ खास योगदान नहीं रहा, लेकिन उस टी ट्वेंटी सीरीज में राहुल त्रिपाठी ने भी अर्धशतक जड़ा था। इसके अलावा मुकेश कुमार, जी हां, तेज गेंदबाज मुकेश कुमार भी न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में खेल सकते हैं। और एक और ऐसा नया नाम आया है, नया तो नहीं बोल सकते हैं क्योंकि पृथ्वी शाह पहले ही वनडे के साथ साथ टी ट्वेंटी क्रिकेट में भी डेब्यू कर चुके हैं।
लेकिन पृथ्वी शाह को भी घरेलू क्रिकेट में शानदार बल्लेबाजी करने का नतीजा ये हुआ है कि उन्हें न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में खेलने का मौका मिल सकता है। खैर, अब देखना होगा कि कप्तान हार्दिक पंड्या पृथ्वी शाह और शुभमन गिल के साथ पारी की शुरुआत कराते हैं या फिर सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन से पारी की शुरुआत कराते हैं। दोस्तों, इस भारतीय टीम की स्क्वाड के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा। और क्या पृथ्वी शाह और शुभमन गिल के साथ पारी की शुरुआत कराना चाहिए या फिर सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन के साथ पारी की शुरुआत करनी चाहिए? कमेंट्स बॉक्स में इस सवाल का जवाब जरूर बताइएगा।